Hey everyone, so welcome to logicpathshala. My name is Himani Chauhan और आज के इस वीडियो में हम करेंगे Lakes of India यानी भारत की झीलें। सो, बिल्कुल हम लोग Static GS के देखो सारे टॉपिक्स धीरे धीरे करके कवर अप करेंगे। तो आज हम इंडियन ज्योग्राफी का एक टॉपिक ले रहे हैं जिसमें हम लेक्स पढ़ेंगे और फुल डिटेल्स पढ़ेंगे एंड लास्ट में रिवीजन क्वेश्चंस भी करेंगे कि किस टाइप से एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो इस टॉपिक से बन सकते हैं। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी आप लोगों के लिए। एक बार भी पढ़ोगे आप लोगों को सारी चीज़ें एग्जैक्ट याद हो जाएगी। ठीक है, तो बिल्कुल मेमोरी ट्रिक से याद करने की कोशिश करेंगे जो भी इंपॉर्टेंट लेक्स हैं इंडिया की। और इसका पीडीएफ मैं आपको इवनिंग तक टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी। सो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक होगा जहां से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल्सो आप लोग मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकती हैं। ठीक है, तो चलिए फिर let's get started the video. So सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि लेक होता क्या है। देखो तो लेक क्या है, a lake is a body of water that is surrounded by land. मतलब आपने देखा होगा ना कि कहीं बहुत थोड़ा सा पानी है और उसके चारों तरफ भूमि है, तो बस आप समझो उसी को हम क्या कहेंगे, हम लेक कहेंगे। अब इसे रिवर मत समझ लेना because it's a part of river. ठीक है, तो एक तरीके से आप कह सकते हो। या फिर, अ, लेक, देखो बहुत सारी तरीकों की लेक्स होती हैं। पहले एक बार हम लोग जान लेते हैं कि किस किस टाइप्स की लेक्स होती हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं तो देखो फ्रेश वाटर लेक्स होती हैं, मीठे पानी की झील होती हैं। ठीक है, जैसे हम लोग पढ़ेंगे कि भी लार्जेस्ट मीठे, अ, फ्रेश वाटर लेक कौन सी है, लार्जेस्ट नॉर्थ ईस्ट की फ्रेश वाटर लेक कौन सी है, तो ये सब हम पढ़ेंगे। जो हिम नदीय झीलें होती हैं, ग्लेशियर्स, अ, से निक-, अ, ग्लेशियर के आपने देखा होगा वहाँ पे जो झीलें होती हैं उनको ग्लेशियल लेक्स बोलते हैं। कुछ झील ऐसे होते हैं जो सॉल्ट वाटर होते हैं, इनका पानी खारा होता है तो उन्हें सॉल्ट वाटर लेक्स कहते हैं। अ, क्रेटर लेक्स, देखो ज्वालामुखी लेक्स, ठीक है, आपने देखा होगा कि ज्वालामुखी के ऊपर, अ, इस तरीके की फॉर्मेशन होती है, इसको क्रेटर बोला जाता है। जब इसमें बारिश से पानी भर जाता है तो उसे क्रेटर लेक बोल देते हैं बस, क्योंकि उसमें पानी भर गया तो उसे लेक बोल दिया। या ये ऐसे भी हो सकती है जैसे कोई एस्ट्रॉयड आके गिरा, जैसे मान लीजिए कोई भी चीज़ से, अ, अ, आकाश से आके जब गिरी, अ, धरती पर, तो बहुत, अ, कुछ लेक ऐसी हैं जो उस तरीके से क्रिएट हुई हैं, तो इसलिए उन्हें क्रेटर लेक्स भी कहा गया है। ठीक है, तो दोनों तरीके से याद रखेंगे। आर्टिफिशियल लेक्स भाई जो मैन मेड के द्वारा बनाई गई है, अ, खोद खोद के, अ, गड्ढा खोद खोद के और फिर उसमें पानी भर गया तो वो लेक बन गई। तो जो नेचुरली नहीं है, जो आर्टिफिशियल है, लोगों के द्वारा बनाई गई है, उन्हें आर्टिफिशियल लेक्स कहेंगे। ठीक है, तो ये होती हैं टाइप्स ऑफ लेक्स। अब हम लोग इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पढ़ते हैं जो एग्जाम में यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है। देखो कि लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है, मतलब सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है भारत की, तो वो कौन सी है, वुलर लेक, जो कि कहाँ पे लोकेटेड है, जम्मू कश्मीर में। ठीक है, अभी हम लोग स्टेट वाइज भी करेंगे, पहले थोड़े से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। इसके बाद अगर नॉर्थ ईस्ट इंडिया की तरफ पूछा गया, ठीक है, जो नॉर्थ ईस्ट वाली जितनी भी स्टेट हैं, अगर वहाँ पे पूछा जाए कि लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है, तो वो लोकटक लेक है जो कि मणिपुर में लोकेटेड है। दोनों अलग हैं। ये इंडिया की फ्रेश वाटर लेक अगर पूछेंगे तो वुलर ही लेक लगाना, लोकटक मत लगाना, वो सिर्फ नॉर्थ ईस्ट में काउंट की जाती है, ठीक है, मतलब है तो इंडिया में बट वो नॉर्थ ईस्ट की लार्जेस्ट है, नॉट इंडिया की, ठीक है। इसके बाद एक क्वेश्चन बन सकता है कि लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक कौन सी है जो मानव के द्वारा बनाई गई है, वो कौन सी है? गोविंद बल्लभ पंत सागर, जो कि रिहंद डैम का रिजर्वोयर है और ये यूपी और एमपी की सीमा पर पड़ता है, मतलब दोनों स्टेट में पड़ता है, यूपी में और एमपी में। अगर आपको एक ऑप्शन मिला यूपी तो आपको आ, एक ऑप्शन ये भी मिलेगा बोथ वाला, अगर बोथ वाला नहीं है तो फिर आपको इन दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन मिलेगा, दोनों एक साथ कभी भी आपको एग्जाम में नहीं मिलेंगे। अगर दोनों दिए तो वो बोथ वाला ऑप्शन आप लोगों को ज़रूर इंक्लूड करेंगे ऑप्शन में, ठीक है। इसके बाद है लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक, जिसे लगून लेक कहा जाता है, जो कि कौन सी है? चिल्का लेक, जो उड़ीसा में है। देखो लेगून लेक ऐसी होती है जो मतलब फ्रेश वाटर तो होती है बट लेकिन वो पूरी प्योर फ्रेश वाटर नहीं होती, उसमें थोड़ा सा खारा खारा पानी और फ्रेश मिक्सअप होता है एक तरीके का, उससे हम लेगून बोल देते बोलते हैं, यानी ब्रैकिश वाटर बोल देते हैं। इसके बाद एक क्वेश्चन बनेगा कि largest inland salt water lake, भैया इनलैंड है वो बिल्कुल, मतलब आपको ऐसे जिसे कहते हैं ना कि धरती के अंदर समाहित हो गई, लाइक ऐसा, ठीक है, तो वो कौन सी है? सांभर लेक, और ये कहाँ पे है? राजस्थान में लोकेटेड है। उसके बाद लॉन्गेस्ट लेक, सबसे बड़ी लेक कौन सी है? बेम्बनाद, जो कि केरला राज्य में है। और हाईएस्ट यानी ऊंचाई पर सबसे कौन सी लेक है, वो है चोलामू, जो कि सिक्किम में है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो हम लोगों को पता होना चाहिए। अब हम लोग एक एक करके स्टेट वाइज सबको पढ़ते हैं और इसे याद करते चलेंगे विद द मेमोरी tricks, ठीक है। तो ट्रिक बहुत ईजी रहेंगी ताकि आप लोगों को मुश्किल ना पड़े, तो इसको ज़रूर ध्यान से कंप्लीट देखें। तो देखो उत्तराखंड में सबसे पहले पढ़ लेते हैं कौन कौन सी है। भीमताल लेक, नैनीताल लेक, देवताल झील, सत्ताल, रूपकुंड, ठीक है। इसमें से अगर हम भीमताल लेक की बात करें तो ये लार्जेस्ट लेक है कुमाऊं रीजन में, जो उत्तराखंड का कुमाऊं क्षेत्र है वहाँ की ये सबसे बड़ी झील है। और रूपकुंड बहुत ही ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इसको स्केलेटन लेक यानी कंकाल झील या फिर इसे मिस्ट्री लेक, रहस्यमयी झील कहा जाता है। यहाँ पे बहुत आ, साल मतलब बहुत सारे कंकाल वगैरह मिले थे, लेकिन इस रहस्य का पता नहीं चल पाया, तो इसे मिस्ट्री लेक कह दिया और इसे स्केलेटन लेक कह दिया। तो ये दोनों इसके नाम है, ध्यान रखिएगा। पूछ सकते हैं कि आ, इंडिया में स्केलेटन लेक किसे कहा जाता है या मिस्ट्री लेक किसे कहा जाता है, ठीक है। अब चलिए हम लोग याद करते हैं। देखो भीमताल से हम लोग निकालेंगे भीम, कि जो भीम थे ना वो हर चीज़ को क्या करते थे, थे खंड कर देते थे, हर चीज़ के टुकड़े टुकड़े कर देते थे। टुकड़े टुकड़े को खंड भी बोला जाता है, ठीक है, क्योंकि उनके पास इतनी ताकत थी, बलवान थे वो, तो हर चीज़ के वो टुकड़े टुकड़े कर देते थे, ठीक है। तो खंड से तो उत्तराखंड बन जाएगा, और भीम देवता कहे जाते थे तो देवता से हो जाएगा देवताल। दो याद हो गए एक साथ उत्तराखंड में, भीम से देवता और भीम बन जाएगा, भीम से भीमताल हो जाएगा। इसके बाद एक और ट्रिक देख लीजिए कि सात भीम को ना सात रूपों की ज़रूरत नहीं थी, मतलब उनको अलग अलग रूप नहीं चाहिए थे। तो क्या बोला मैंने, सात रूपों की ज़रूरत नहीं थी, बस नैन ही काफ़ी है यार उनको, मतलब एक तरीके से रिझाने के लिए ना, ये सिर्फ ट्रिक है, ऐसा कुछ हुआ नहीं था, ठीक है। तो उनको रिझाने के लिए सिर्फ नैन ही काफ़ी है, सात रूपों की ज़रूरत नहीं है। तो सात से सत्ताल हो जाएगा, रूप से रूपकुंड हो जाएगा और नैन से नैनीताल हो जाएगा, ठीक है। तो उत्तराखंड का कंप्लीट याद हो जाएगा। और देखो रूप कुंड से मिस्ट्री लेक कैसे रिलेट कर सकते हैं कि जैसे होता है ना कि किसी से हम कहते हैं कि यार तुम्हारी खूबसूरती का क्या राज है, मतलब तुम्हारा रूप रंग इतना सुंदर है, उसका क्या राज है, तो वो राज मतलब वो रहस्य है भाई उसकी खूबसूरती का, ठीक है। तो रूप को रहस्य से रिलेट कर सकते हैं। इसके बाद देखो उत्तर प्रदेश से क्या क्या याद कर सकते हैं, तो उत्तर प्रदेश में सबसे पहले है कीथम लेक, फुलहर लेक, और देखो मैंने अभी बताया था आपको गोविंद बल्लभ पंत सागर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तो डायरेक्टली याद कर लेना, ठीक है, कि ये यूपी और एमपी के बॉर्डर पे पड़ता है। सो, कीथम और फुलहर को कैसे याद करें, देखो कि यूपी की जो जनता है ना, मतलब फुल जनता है, क्या बोला मैंने, यूपी की फुल जनता, फुल जनता थम गई है बिल्कुल, बिकॉज वहाँ बहुत, आपने देखा ना पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। अब पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है तो ख़तरा भी बनता है, बिकॉज कोविड चल रहा है, तो यूपी की पूरी की पूरी जनता थम गई। तो फुल से फुलहर हो जाएगा और थम से कीथम हो जाएगा, ठीक है, तो दोनों याद हो जाएंगे। इसके बाद आते हैं जम्मू कश्मीर, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्स भी हैं, काफ़ी सारी हैं, बट याद करना बहुत ईजी है। देखो Wular lake, Dal lake, Anchar lake, Verinag lake, Nagin lake, Sheshnag lake, Mansar lake और गड़सर लेक, और गड़सर लेक को लेक ऑफ फिशेस कहा जाता है। बहुत सारी इसमें फिशेस मिलेंगी आप लोगों को देखने के लिए, तो इसे लेक ऑफ फिशेस के नाम से जाना जाता है। अब देखो याद कैसे करेंगे, देखो जम्मू कश्मीर में बहुत ज़्यादा क्या लगाना पड़ता है, बल लगाना पड़ता है, क्योंकि वहाँ पे बहुत हंगामे होते रहते हैं, तो हमारी आर्मी को वहाँ बहुत बल लगाना पड़ता है, और लोग वहाँ, लोगों के अंदर वहाँ पे ना डर भी बहुत पड़ा रह, डर भी है, क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सकता है, वहाँ पे आए दिन झगड़े होते रहते हैं, तो लोगों के अंदर एक डर बैठ गया है और वो उनको लगता है कि उनके चारों तरफ खतरा है। लोगों को क्या लगता है कि उनके चारों तरफ खतरा है। जो जो मैं लिखती जा रही हूँ उसको ध्यान से रखते जाना, ठीक है।
उसके बाद देखो देखो, बल से आपको वुलर हो जाएगा, डर से डल लेक हो जाएगा, चार से अंचार लेक हो जाएगा, तीन याद हो जाएंगी। और ध्यान रखना नाग, ये नाग वाली लेक आपको कहाँ मिलेंगी? जम्मू कश्मीर में मिलेगी। लेकिन नाग से भी लोगों को डर लगता है और लड़ाई से भी लोगों को डर लगता है, तो बस नाग आपको याद आ जाएगा। तो नाग की सारी जो लेक्स हैं वो जम्मू कश्मीर में हैं। इसके बाद देखो मानसर और गड़सर कैसे याद करेंगे। जम्मू कश्मीर को इंडिया का क्या बोला जाता है? मान बोला जाता है। भाई हमारा मान है, हमारा सम्मान है, और ऐसे कैसे हम किसी को दे देंगे, ठीक है। इससे इंडिया का क्या रहता है? सर ऊंचा रहता है। एक तरीके से आप इंडिया के मैप को जब भी ध्यान से करोगे तो ये एक तरीके से अगर इंसान की तरह ट्रीट करो तो ये सर कहलाया जाएगा, है ना। तो जम्मू कश्मीर इंडिया का मान है, जिसका सर हमेशा ऊंचा रहना चाहिए। तो सर गड़सर में आ रहा है और मान से क्या हो जाएगा? मानसर लेक। हो गया ना याद? बिल्कुल बहुत ईजी तरीका था याद करना, ठीक है। इसके बाद आता है देखो हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में देखो कौन कौन से लेक हैं? Govind Sagar lake, Pong dam lake और सूरज ताल लेक, ठीक है। याद करने का तरीका देखो क्या है कि जो गोविंद है ना वो घूमने गया कि चलो हिमाचल प्रदेश चलते हैं, लेकिन बर्फ़ में यानी हिम में उसकी पुंगी बच गई। भैया बर्फ़ में तो ठंड लगेगी ना, और ठंड से बचने के लिए सूरज देवता चाहिए होंगे। भैया सूरज देवता की जो धूप पड़ेगी उससे ठंड से थोड़ा सा गर्मी मिल पाएगी। तो ऐसे याद हो जाएगा कि गोविंद गया घूमने, लेकिन वहाँ पे इतनी ठंड थी कि यानी हिम थी तो उसकी पुंगी बच गई, पुंगी से पोंग डैम हो जाएगा। तो ठंड में सूरज की गर्मी चाहिए होगी तो सूरज से हो जाएगा सूरज ताल लेक, ठीक है, याद हो गया। इसके बाद महाराष्ट्र की देखो Lonar lake, very famous lake, इसे लोनार क्रेटर भी बोलते हैं, इसे क्रेटर लेक भी बोलते हैं, ठीक है। ये वैसे ही बनी है कि एस्ट्रॉयड कोलिजन, मतलब एस्ट्रॉयड टकराया धरती पर और उसने एक गड्ढा कर दिया जब वो गिरा, और उस गड्ढे में पानी भरा, तो पानी भरने के कारण इसको क्या बोला गया, मतलब एक लेक बन गई, ठीक है। तो लोनार लेक बहुत पूछी जाती है महाराष्ट्र में। उसके बाद धामापुर लेक और वेन्ना लेक, ठीक है। देखो बहुत ईजी तरीका बताऊंगी, महाराष्ट्र से हम लोग ऑलवेज मोस्टली महान राष्ट्र निकालते हैं। अब एक बात बताओ, अगर कोई महान राष्ट्र है तो क्या उसके पास लोन होना चाहिए? भाई नहीं, महान राष्ट्र के पास लोन नहीं होना चाहिए। और वहाँ के जो लोग होंगे वो बहुत धार्मिक होंगे, वेले नहीं होंगे, कुछ ना कुछ काम करते रहेंगे या फिर कुछ ना कुछ मतलब अपने रिलीजन के प्रति बहुत अच्छे होंगे, लेकिन वेले नहीं होंगे, ठीक है, महान राष्ट्र के लोग। तो वेले से वेन्ना हो जाएगा और धार्मिक से धामापुर हो जाएगा, ठीक है। और लोनार तो हमने लोन से रिलेट कर लिया। इसके बाद देखो उड़ीसा की लेक्स कौन सी है? Chilka lake, very very famous lake, याद रखिएगा, ये सबसे ज़्यादा पूछी जाती है। उसके बाद देखो अंशुपा लेक, कंजिया लेक और विक्टोरिया सागर लेक, ठीक है। देखो चिल्का लेक में चील आ रहा है, चील कहाँ उड़ती है भाई? हवा में उड़ती है, उड़ती है। तो उड़ीसा से हम लोग थोड़ा सा उड़ना निकालेंगे, ठीक है। तो चील क्या है? हवा में उड़ती है, ओके, इससे याद हो जाएगा। उसके बाद देखो अंश एक नाम का लड़का है, और उसे क्या मिल गई है? विक्ट्री मिल गई है। तो वो भी हवा में उड़ने लगा कि भैया मैं तो जीत गया। जैसे होता है ना, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो जीत जाते हैं तो वो मतलब बिल्कुल ही हवा में उड़ने लगते हैं, ऊँची ऊँची फेंकने लगते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही अंश को विक्ट्री मिलते ही वो हवा में उड़ने लगा। और कंजिया से हम लोग बस कुछ रिलेट नहीं हो रहा था तो मैंने इसमें से कंचे के खेल रिलेट कर लिया कि आप सभी को पता है कि जो कंचे के खेल है वो पुराने नहीं हुए अभी भी, लोग अभी भी मतलब जो बच्चे हैं, आपने देखा होगा कि ग्रामीण गाँव वगैरह में अभी भी बच्चे आपको खेलते हुए मिलेंगे कंचों के खेल, तो वो अभी पुराने नहीं हुए हैं, मतलब ओल्ड ओल्ड से उड़ीसा याद हो जाएगा, ठीक है। तो इतना आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। और वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें एंड ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों को अब रेगुलर मिलती रहेंगी। इसके बाद देखो राजस्थान, राजस्थान में कौन सी लेक है? सांभर लेक। बहुत इसलिए पूछी जाती है क्योंकि इंडिया की largest inland salt water lake और इसको रामसर साइट में भी शामिल किया हुआ है और चिल्का लेक भी रामसर साइट में शामिल है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद देखो नक्की लेक है यहाँ पे, पुष्कर लेक है और ढेबर लेक है जो इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक कहा जाता है, जिसे फर्स्ट कौन सी थी? गोविंद बल्लभ सागर, ठीक है, वो थी फर्स्ट। और उसके बाद यहाँ पे एक और है राजसमंद लेक। अब याद करने का तरीका बहुत ईजी है, देखो सांभर से हम लोग रिलेट करेंगे शाम, कि जो शाम है, शाम को ना पुष्कर में, कहाँ पे? पुष्कर में नक्की के किनारे, हम लोगों ने ऐसे मान लिया नक्की या नदी बोल दो, नदी नक्की एक तरह थोड़ा सा लेट हो जाएगा, नक्की के किनारे राजाओं का क्या लगा हुआ है? ढेर लग जाता है। मतलब एक तरीके से राजा लोग इकट्ठा हो जाते हैं, बस उसको हमने ढेर बोल दिया बिकॉज हम इससे ढेबर याद कर सकते हैं, ठीक है। तो शाम से सांभर हो गया, पुष्कर से पुष्कर लेक हो गया, नक्की नदी से नक्की लेक हो जाएगा, राजाओं से राजसमंद याद हो जाएगा, राजाओं से ही राजस्थान रिलेट हो जाएगा और ढेर से ढेबर लेक हो जाएगा, ठीक है। क्या मैंने ट्रिक बताई कि शाम को पुष्कर में नक्की के किनारे, नदी के किनारे राजाओं का ढेर लग जाता है। भैया बहुत अच्छा लगता है ना नदी वदी के किनारे घूमना, तो राजाओं को भी बहुत पसंद था घूमना, है ना, ऐसे याद करेंगे। इसके बाद केरल, केरल में Periyar lake very important, Ashtamudi lake very important, Vembanad lake very important, Sasthamcotta very important. तो मतलब सारी लेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखो ये रामसर साइट में दो लेक शामिल हैं और सस्थमकोटा को largest fresh water lake in Kerala कहा जाता है, नॉट इन इंडिया. कभी गलत करके आ जाओ, ठीक है। इंडिया की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर कौन सी है? वुलर लेक, जो कि जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। अब याद कैसे करेंगे? देखो पेरियार से हम लोग बनाएंगे यार, कि यार दोस्तों को भी करेला खाना पसंद नहीं होता भाई, केरल से तो करेला रिलेट ही कर सकते हैं, एकदम याद आ जाता है। वो भी क्या करते हैं, मुंडी हिला देते हैं कि ना भैया हमें करेला नहीं खाना, तो मुंडी से अष्टमुडी हो जाएगा, यार से पेरियार हो जाएगा, दो याद हो गया। उसके बाद देखो जो नाथ लोग थे ना, यानी उनको भी करेला पसंद नहीं था। नाथ मतलब नाद और नाथ रिलेट करना है, ठीक है। तो नाथ लोगों को करेला खाना पसंद तो नहीं था, लेकिन कोट पहनना बहुत पसंद था भैया, एकदम वो भी मतलब इमेजिन करो देवता लोग नाथ लोग कोट पैंट पहन के आए, ऊपर सर पे मुकुट, इमेजिन करके देखो कितना बढ़िया लगेगा, है ना। तो उनको भी कोट पैंट पहनने का शौक पड़ गया, लेकिन करेला उन्हें तब भी नहीं खाना भैया कि हमें नहीं पसंद करेला खाना, ठीक है। इसके बाद आंध्र प्रदेश में पुलिकट लेक है, जो कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के आपको बॉर्डर पे आ, मतलब बिटवीन मिलेगी दोनों की, दोनों मतलब बॉर्डर नहीं कह सकते बट दोनों स्टेट्स में मिलेगी। एग्जाम में आप लोगों को बोथ वाला ऑप्शन मिलेगा या इनमें से एक ही ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। उसके बाद कोलेरू लेक, जिसको रामसर साइट में भी शामिल किया हुआ है। तो याद कैसे करना है, देखो अंधेरे में क्या करना है भैया, अंधेरे में कोल यानी कोयले को पुल मत करो भैया, अंधेरे में मत निकालो कोयला, क्योंकि कोयला भी काला अंधेरा भी काला, तो कुछ दिखेगा ही नहीं। तो अंधेरे से आंध्र हो जाएगा, कोल से कोलेरू हो जाएगा और पुल से पुलिकट हो जाएगा, ठीक है। इजी था याद करना, बहुत इजी था। इसके बाद देखो सिक्किम, सिक्किम की चुलामू लेक जिसको हाईएस्ट लेक ऑफ इंडिया कहा जाता है, और समिति लेक। याद करने का तरीका वेरी इजी भैया, जो चोर लोग होते हैं क्या उन्हें सिक्के पसंद है? भैया उनके सिक्कों पे नज़र नहीं होती, उनकी तो हर चीज़ पे नज़र होती है, तो वो हर चीज़ को क्या कर लेते हैं, समेट लेते हैं, ठीक है। तो चोरों को यानी चुलामू समेट लेते हैं, मतलब समिति, सिक्कों पर नज़र नहीं होती, मतलब सिक्कों से सिक्किम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हमारी अगली ले, अगला स्टेट है मणिपुर, वेरी फेमस, एक ही लेक है यहाँ पर लोकटक। ऐसे तो देखो छोटी मोटी बहुत सारी लेक्स होती हैं, बट मैं आपको वो पढ़ा रही हूँ जो एग्जाम में बनता है क्वेश्चन, क्योंकि सब कुछ किस्सा छठा याद करने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। लोकटक लेक रामसर साइट में शामिल है, ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है नॉर्थ ईस्ट की, इसको फ्लोटिंग लेक कहा जाता है, तैरती हुई लेक, और इसका इस पर एक नेशनल पार्क भी लोकेटेड है, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं कि भाई जो लोकटक लेक है उस पर कौन सा नेशनल पार्क है, या लोकटक लेक कहाँ पर है, फ्लोटिंग लेक किसे कहा जाता है, ये सारे क्वेश्चन इससे बन सकते हैं। तो याद कैसे करेंगे, देखो लोगों लोग जो होते हैं ना, अगर उन्हें बहुत सारा पैसा मिल जाए, बहुत सारी क्या मिल जाए उनको, मनी मिल जाए, तो वो उसको एक टक निहारते रहेंगे बिल्कुल कि हाँ इतना सारा पैसा आ गया, ठीक है। तो लोग क्या करते हैं, मनी को एक टक निहारते रहते हैं, तो एक टक लोकटक, ठीक है। बहुत ईजी था याद करना, बहुत ईजी था। चलिए अब यहाँ पे हमारी जो इम्पोर्टेंट लेक्स हैं वो हो गई फिनिश। आपको मे बी यहाँ मैं आशा करती हूँ कि सभी को याद हो गया होगा बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। अब रिवीजन क्वेश्चन इसलिए करेंगे क्योंकि यहाँ से हम लोगों को पता चल पाएगा कि किस तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है।
सबसे पहला क्वेश्चन देखो which of the following is artificial और मैन मेड लेक हिंदी में बता दूँगी don't worry question Hindi में मुझे याद नहीं रहा करने का बट मैं हिंदी में बोल रही हूँ। इसमें बताना है कि इन चारों में से जो आर्टिफिशियल लेक है, जो कृत्रिम लेक है, जो लोग मतलब इंसानों के द्वारा बनाई गई है, वो कौन सी लेक है? ठीक है, Kolleru lake, Loktak lake, Chilka lake या कोडाई कनाल लेक। देखो मैंने आप लोगों को एक लेक बताई है जो कौन सी थी, गोविंद बल्लभ सागर थी। ठीक है, रिहंद डैम का रिजर्वोयर था, वो आर्टिफिशियल लेक थी। अब देखो इसमें कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज भी रिवीजन क्वेश्चन में मिल पाएगी, तो इसलिए इसको करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो ये आंसर क्या हो जाएगा, कोडाई कनाल लेक हो जाएगा, जो कि कौन से स्टेट में है, तमिलनाडु में है। ठीक है, ये तीनों लेक आर्टिफिशियल नहीं है, ये नेचुरली लोकेटेड है, तो इसलिए आंसर आप ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी होगा। इसके बाद बताना है फुलहर लेक कौन से राज्य में है। तो फुलहर लेक तो मैंने आप लोगों को बताई हुई है, कैसे बताई थी। देखो फुलहर लेक की ट्रिक आपको याद हो तो कि यूपी की जो फुल जनता है वो क्या हो गई थी, थम गई थी। तो अब याद आया फुल कहाँ पे, उत्तर प्रदेश में, बिल्कुल। और एक और लेक कौन सी, कीथम लेक, जो हमने याद करी थी यूपी से। ठीक है, इसके बाद देखो अगली लेक कौन सी है, which of the following is not a lagoon. Question ध्यान से पढ़ना, क्वेश्चन में नॉट बोला हुआ है, कभी लगून लगा के आ जाओ। इसमें बोला है कि जो लगून लेक है, जिसको ब्रैकिश वाटर लेक भी कहा जाता है, इनमें से कौन सी नहीं है, नहीं है बोला है। पेरियार, चिल्का, पुलिकट या इनमें से कोई नहीं। तो देखो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर पेरियार झील हो जाएगा। ठीक है, पेरियार झील जो है वो जिसको लगून लेक कहा जाएगा, आप इसको लगून लेक या ब्रैकिश वाटर लेक कहा कह सकते हैं। ठीक है, तो याद हो जाएगा। और ये है कहाँ पे, केरल में है, ये लगून लेक नहीं है। चिल्का और पुलिकट ये लगून लेक आप इन्हें कहेंगे। इसके बाद बताना है which of the following is not a correct match, मतलब इनमें से कौन सा सही मैच नहीं हो रहा, गलत है, इनमें से गलत वाला पेयर सुनना है, बताना है। तो डल लेक देखो जम्मू कश्मीर में, हाँ हमने डल को डर से याद किया था ना कि जम्मू कश्मीर में तो हंगामा होता रहता है, लोगों के अंदर डर है, तो ये तो सही है मैच। उसके बाद बेम्बनाद लेक केरल में है क्या? हाँ हमने कहा था कि नाथ लोगों को भी करेला पसंद नहीं है, तो ये भी केरल में है बिल्कुल। ढेबर लेक क्या राजस्थान में है? ढेबर को हम लोगों ने किससे याद किया था, ढेर से याद किया था। देखो ट्रिक बहुत ज़्यादा इजी है, तभी आपको याद आती रहेंगी मेरे साथ साथ। तो ढेर, राजाओं का ढेर लग जाता था, तो ये भी सही है। अब भैया लोकटक ही गलत होगी। लोकटक लेक कहाँ पे है? लोग क्या करते हैं, मनी को एक टक निहारते रहते हैं, तो ये कहाँ पे है, ये मणिपुर में है। ठीक है, जो कि फ्लोटिंग लेक इसको कहा जाता है। ठीक है, याद हो गया होगा इसको। अब बताना है which of the following lake is shared Between two Indian states. भाई ये बताना है कि इनमें से जो चार लेक हैं इनमें से कौन सी लेक दो राज्यों के बीच में बहती हैं, दो राज्य इसको शेयर करते हैं। तो ये मैंने आप लोगों को बताया था कौन सी लेक है, पुलिकट लेक है। पुलिकट लेक आपको कहाँ कहाँ मिलेगी? आंध्र प्रदेश में मिलेगी और मध्य प्रदेश में मिलेगी, ठीक है। सॉरी आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, ये इसके बॉर्डर पे मिलेगी और ये दोनों स्टेट में शेयर होती है। कौन सी? पुलिकट लेक, ध्यान रखिएगा। इसके बाद बताना है कि इनमें से कौन सी लेक असम में लोकेटेड है। असम की मैंने बताई नहीं है बट यहाँ पे हम लोग इसको कर लेंगे। तो असम में कौन सी लेक है? देखो बेरी नाग, नाग वाली लेक तो वैसे भी जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। क्या हमीरसर होगी? नहीं, हमीरसर लेक जो है ना वो गुजरात में है, ठीक है। कोलेरू भी नहीं होगी क्योंकि कोल वाली जो लेक थी कि कोयले को अंधेरे में पुल ना करो, वो कहाँ पे थी? आंध्र प्रदेश में। तो आपकी लास्ट लेक कौन सी बची? चपनाला लेक। ये कहाँ पे लोकेटेड है? असम में लोकेटेड है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाए, वो चपनाला लेक हो जाएगा। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, कौन से लेक को मिस्ट्री लेक मतलब रहस्यमयी लेक कहा जाता है, या फिर इसका एक और नाम था स्केलेटन लेक जिसे हम हिंदी में बोलेंगे कंकाल। तो मैंने आपको बताया था रहस्य, रूप का क्या रहस्य है भाई, तो रूप से क्या हो जाएगा? रूपकुंड। और ये लोकेटेड कहाँ पे है? उत्तराखंड स्टेट में। तो देखा ट्रिक से आप लोगों को बिल्कुल मुश्किल नहीं पड़ेगी अगर आप एक बार में अच्छे से इसको कवर अप कर रही हैं, ठीक है। तो आज का टॉपिक बताइएगा ज़रूर कैसा लगा, कमेंट करके मुझे। आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गई, रिवीजन क्वेश्चन अच्छे से लगाए होंगे सभी स्टूडेंट्स ने, तो मुझे कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। ऐसे ही मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक के।